तो हे गाइस, मैं आप सभी को स्वागत करता हूँ मेरे चैनल पर। तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं जेपी इंफ्राटेक इंसॉल्वेंसी का जो प्रॉब्लम है, जो न्यूज़ है, तो उसके रिगार्डिंग में। तो आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलेगा कि एनसीएलटी जो है तो कल एक हियरिंग देने वाला है। और जैसे कि हम लोग के जो कोर्ट में जो केस होता है तो केस का जो हियरिंग देता है, तो वैसे ही यहाँ पर क्या हुआ है कि एनसीएलटी का हियरिंग देने वाला है जो SURAKSHA GROUP का जो रिजोल्यूशन प्लान है तो उसके रिगार्डिंग। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर डेट मेंशन किया हुआ है। तो नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर जो फर्स्ट पैराग्राफ, तो फर्स्ट पैराग्राफ में यही बात बोला हुआ है कि यहाँ पर जो कोर्ट है, जो एनसीएलटी है, तो यहाँ पर हियरिंग देने वाला है कल। तो कल आप लोग को मैं इसके रिगार्डिंग जब ये आ जाएगा तो इसके रिगार्डिंग भी एक न्यूज़ में आप लोग को दे दूंगा। तो इसके लिए अगर आप लोग नए हैं मेरे चैनल पर तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर आप लोग को सेकेंड में आप लोग को देखने को मिलेगा जो यहाँ पर फाइनेंशियल क्रेडिटर है, यानी जो बैंक्स और यहाँ पर जो होम बायर्स है, तो वो लोग अप्रूव दिया किसके फेवर पर, वो लोग ने अप्रूव दिया SURAKSHA GROUP के फेवर पर, ताकि उन लोगों को जो ट्वेंटी थाउजेंड जो होम बायर्स है तो वो लोग को जो उन लोगों का जो ड्रीम फ्लैट वो क्या हुआ कि इलेवन ईयर्स टेन ईयर्स से उन लोगों को नहीं मिल रहा है जेपी के अंदर में, जो उन लोगों ने पैसा ऑलरेडी दे दिया तो फिर भी नहीं मिला। क्यों? क्योंकि कंपनी अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही, इसलिए। तो उसके वजह से क्या होगा, जब सुरक्षा के अंदर में आ जाएगा, SURAKSHA GROUP के अंदर में आ जाएगा, तब वो लोग को ज़्यादा चांस रहेगा कि उन लोगों को जो होम बायर्स है तो उन लोगों का जो घर, उन लोगों का जो फ्लैट वो मिलने का चांस ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो इसके वजह से, इसके फेवर से तो वो लोग ने क्या किया, अप्रूव किया। तो नेक्स्ट दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर सीओसी के बारे में बोला हुआ है, यानी कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स। तो दोस्तों ये देखिए, ये जो सीओसी यानी ये एक कमिटी ऐसा होता है कि जो अप्रूव करता है जो एक कंपनी, जब एक कंपनी क्या होता है कि आप लोग बोल सकते हैं जो एक कंपनी बैंकरप्ट, बैंकरप्ट जब होने पर खरीदने के लिए उन लोगों ने वो अप्रूव करता है। तो यहाँ पर सीओसी का काम यही है। तो उसके वजह से सीओसी ने क्या किया, झील को एक्वायर करने के लिए SURAKSHA GROUP से क्या किया, अप्रूवल दिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये तीन दिन का वोटिंग चला था, तो जिसके वजह से सुर-, SURAKSHA GROUP में ये अप्रूवल आ गया। तो नेक्स्ट दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर SURAKSHA GROUP on the B, तो ये किसका साथ हुआ था, एनबीसीसी। एनबीसीसी भी इंडिया का एक कंस्ट्रक्शन का कंपनी है और SURAKSHA GROUP भी एक कंपनी है। तो वो लोग के, अ, बीच में, वो लोग के बीच में एक बीड हुआ था, जिसके वजह से इत-, बहुत ही टक्कर का हुआ था और सिर्फ zero point one two percent से किसने जीता, किसने जीता था, SURAKSHA GROUP ने ओन किया था। तो इसके वजह से ये जो SURAKSHA GROUP, तो उनके फेवर पर ये जेपी का जो इंसॉल्वेंसी का जो प्रोसेस या फिर आप लोग बोल सकते हैं ये जो कंपनी वो उन लोगों के अंदर में आ गया। तो नेक्स्ट ये सब पैराग्राफ में यही बात बोला हुआ है कि कैसे SURAKSHA GROUP के अंदर में ये आ गया। तो दोस्तों मैं आप लोग को नेक्स्ट, इसके बाद नेक्स्ट स्लाइड में मैं आप लोग को बोलने वाला हूँ कि आप लोग को SURAKSHA GROUP के अंदर में जाने के बाद ये कंपनी क्या बेहतर परफॉर्म करने वाला है या फिर नहीं। तो ये जानने के लिए आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिए और साथ ही अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक करके मुझे मोटिवेट कीजिए। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं।
तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर बिडिंग बैटल जो हुआ था तो इसके इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है। जो आईसीआईसीआई के अलावा बाकी जो इलेवन बैंक्स है तो उन लोगों ने जे nbcc उन लोगों ने जेपी में क्या किया कि एनबीसीसी के और सुरक्षा के अंदर में दोनों के फेवर में उन लोगों ने वोट दिया, क्योंकि उन लोगों को विश्वास है कि जेपी का जो अभी कंडीशन है तो उसका बेहतर होने वाला है। सुरक्षा या फिर एनबीसीसी दोनों के अंदर में कोई भी के अंदर में जाने के बाद उसका जो कंडीशन वो बेहतर होने वाला है। तो मेजोरिटी ऑफ होम ओनर जो है वो एनबीसीसी को वोट दिया था। तो एनबीसीसी को वोट देने का कारण ये है कि ये दोस्तों देखिए कि ये जो एनबीसीसी है ये गवर्नमेंटल कंपनी है। तो गवर्नमेंटल कंपनी में वोट देने का मतलब है एक सिक्योरिटी फील करता है, एक सिक्योरिटी फील करता है पब्लिक, तो इसके वजह से एनबीसीसी को वोट दिया। नेक्स्ट जो श्री इंफ्रा है, तो इस श्री इंफ्रा ने क्या किया कि एनबीसीसी का जो प्लान है तो वो इतना अच्छा नहीं लगा उन लोगों को एज कंपेयर टू सुरक्षा का जो प्लान। तो सुरक्षा का प्लान क्या है मैं आप लोगों को यहाँ पर बोल दूंगा यहाँ पर नीचे में, तो इसलिए आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिए। तो नेक्स्ट दोस्तों क्या हुआ कि जो सीओसी यानी जो कमिटी था तो उन लोगों ने सुरक्षा के फेवर में आ गया उन लोगों का जो बिडिंग बैटल। तो अभी अगर आप लोग देखेंगे यहाँ पर जो सुरक्षा का जो ऑल टोटल बिडिंग का जो प्राइस वो seven thousand seven hundred thirty six crore का है और यहाँ पर एनबीसीसी का इससे कम हुआ था। तो इस बिडिंग बैटल से सुरक्षा जीत गया। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि सुरक्षा का जो पहले जो ऑफर किया था, जो पहले जो बिडिंग बैटल शुरू हुआ था तो one thousand two hundred ninety eight crore का था, जो कि अभी बिडिंग बैटल में seven thousand seven hundred thirty six crore का हो गया। और उन लोगों ने ये भी वादा किया कि एक्स्ट्रा से थ्री हंड्रेड करोड़ वो लोग देने वाला है जेपी का जो कस्टमर है, जो होम बायर्स है। तो उन लोगों का क्या हुआ कि इलेवन ईयर्स से टेन ईयर्स से उन लोगों का जो होम बायर्स का जो फ्लैट्स या फिर जो कंस्ट्रक्शन ये सब फंस रहे उन लोगों का, तो उसके वजह से थ्री हंड्रेड करोड़ वो लोग एक्स्ट्रा से देने वाला है। और जब ये उन लोगों के फेवर में आ गया यानी आ जाएगा, जबकि आप लोग बोल सकते हैं कल जो उन लोगों ने जो प्लान उन लोगों का जो प्लान सुनाएगा, तो तब जब एन सी एल टी उन लोगों को अप्रूव दे देगा तो उसके बाद वो लोग कंस्ट्रक्शन से ही पहले उन लोगों का काम शुरू करने वाले हैं। तो उन लोगों ने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, तो आप लोग देख सकते हैं। तो in the entire process home buyers were the biggest losers. तो यहाँ पर सबसे जो बिगेस्ट लूजर्स तो कौन है, इसका कस्टमर, जेपी का कस्टमर, जो होम बायर्स जो पैसा दिया दिया रखा था जेपी को उन लोगों को घर या फिर जो फ्लैट ये सब खरीदने के लिए, तो इसके वजह से वो लोग इलेवन ईयर से वेट कर रहा है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर and move to Supreme Court. तो इसके वजह से सुप्रीम कोर्ट में केस देने को गया, तो वहाँ पर वो लोग ने सीओसी का एक कमेटी वो लोग ने बनाया, तो जिसके वजह से क्या हुआ कि वो फेवर में, सुरक्षा के फेवर में आ गया अभी। और अभी आप लोग कल पता चल जाएगा कि ये अप्रूव देने वाले हैं एनसीएलटी या फिर नहीं। तो उन लोगों के प्लान के प्लान प्ले जो प्लान होगा तो उसके रिगार्डिंग ही ये आप लोग को पता चल जाएगा कि क्या देगा वो लोग, अप्रूव देगा या फिर नहीं एनसीएलटी। तो से they were committed home buyers not accelerate construction work. तो वो लोग जैसे कि मैंने बोला तो वो लोग पहले कंस्ट्रक्शन वर्क से ही शुरू करेगा, leading to fastest faster deliveries. तो यहाँ पर जो प्रॉब्लम, जो इलेवन ईयर्स का जो प्रॉब्लम है तो वो लोग सॉल्व करने वाला है। तो हम लोग देखते हैं अभी कितना तक जा सकते हैं ये उन लोगों का जो प्लान, तो वो लोग प्लान के मुताबिक करता है या फिर नहीं। तो अगर आप लोग अभी कन्फ्यूज है कि आप लोग को आप लोग को अभी खरीदना चाहिए या फिर नहीं, तो मैं आप लोग को यहाँ पर एक वीडियो दे दूँगा। तो मैं आप लोग को यहाँ पर एक वीडियो दे दूंगा, तो आप लोग वो देखकर आप लोग जान पाएंगे कि आप लोग को वोट बैंक है या फिर नहीं अभी। और साथ ही दोस्तों ये जो न्यूज़, जो सुरक्षा का न्यूज़ आया, तो कल ये पता चल जाएगा कि सुरक्षा कितना बेहतर कर सकते हैं उन लोगों को जो अप्रूवल मिल, मिलने के बाद। तो जब एक latest news आएगा तो मैं आप लोग को और एक वीडियो बना दूंगा, तो इसलिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही इस वीडियो को लाइक करके मुझे मोटिवेट कीजिए। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पर। Thank you.